हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। जैसा कि हम सभी को पता है कि कल आप लोगों का KVS PRT का जो एडमिट कार्ड है, प्री एडमिट कार्ड यहाँ पे रिलीज़ कर दिया गया है और कहीं ना कहीं उसमें मेंशन है कि जो आपका फाइनल एडमिट कार्ड है आपके एग्ज़ाम के दो दिन पहले आएगा। तो देखिए, अब हमारे सामने हमारा एडमिट कार्ड भी आ गया है और सभी को पता चल गया है कि उनका एग्ज़ाम कब कब है, यानी कि उनका एग्ज़ाम यहाँ पे 21 से लेकर 28 दिसंबर के बीच में उनका कब होने वाला है ये आपको पता चल गया, कौन सी सिटी में होने वाला है। तो देखिए, अब आप अपनी तैयारी के स्तर को किस तरीके से शिफ्ट करेंगे ताकि आपकी रिवीजन भी अच्छे से हो जाए और आपके मन में जो घबराहट है यहाँ पे ऑनलाइन पेपर को लेके, यहाँ पे अगर मॉक टेस्ट में आपका स्कोर ऊपर नीचे हो रहा है तो उसको लेके, तो देखिए इन सभी चीज़ों को हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, अगर आप यहाँ पर एक सीरियस कैंडिडेट हैं और kvs की पीआरटी एग्ज़ाम को यहाँ पे क्लियर करना चाहते हैं तो आप लोगों ने अपने खुद के सेल्फ नोट्स बनाए होंगे या फिर आपके पास कुछ ऐसी बुक्स वगैरह, कुछ ऐसे स्टडी मटेरियल होंगे जिनको आप यहाँ पे प्रॉपर फॉलो कर रहे होंगे। तो देखिए, जिस मटेरियल को आप फॉलो कर रहे हैं, चाहे जहाँ मर्जी से भी, चाहे आप एनसीईआरटी के खुद के सोर्स से आप मटेरियल रेडी कर रहे हैं या फिर अगर आपके कोई ट्रस्टेड इंसान है जिनके मटेरियल को आप यहाँ पे पढ़ रहे हो, तो उस कंटेंट को आपको लगातार यहाँ पे अब रिवीजन का टाइम आ गया है। अब देखिए, अगर ऐसा होगा कि आप रोज़ रोज़ सिर्फ नया पढ़ते रहेंगे और पुराना रिवाइज नहीं करेंगे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि आपकी चीज़ें मिक्स्ड मैच हो जाएंगी। तो सबसे पहले तो अगर आप यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप पेपर में जाते हुए आप को एक कॉन्फिडेंस बना रहे, तो सबसे पहले तो आप स्ट्रेस में मत आइए कि अब हमारे पास इतना कम समय रह गया। फॉर एग्जांपल, ऐसे सभी कैंडिडेट जिनके स्टार्टिंग के शिफ्ट में पेपर है, जैसे कि 21 तारीख को हो गई, 22 तारीख को, या उनके स्टार्टिंग के शिफ्ट के, तो देखिए उनके मन में कहीं ना कहीं घबराहट है कि आपको पहले एग्जाम फेस करना पड़ेगा, या फिर जिनका एग्जाम 27-28 को है कि वो चिल्ड आउट है कि हम लोगों को तो यहाँ पे एक तरीके से एग्जाम एनालिसिस मिल जाएगा, हम उसका अकॉर्डिंग तैयारी कर लेंगे। तो देखिए, ना यहाँ पे पहले होने पेपर होने वालों का ज़्यादा लॉस है, ना यहाँ पे लास्ट में पेपर होने वाले का ज़्यादा फायदा है। देखिए, यहाँ पे अगर हम पेपर के स्तर की बात करें तो ये पेपर एक साथ यहाँ पे सेट किए जाते हैं, तो डिफ़िकल्टी लेवल एक जैसी होगी। बट हाँ, कहीं ना कहीं ये होता है कि एग्जाम एनालिसिस का थोड़ा सा हमें फ़ायदा होता है, पर तैयारी आपको अभी से ज़ोरों शोरों से करनी है। तो सबसे पहले तो आपको देखिए स्ट्रेस नहीं लेना एग्ज़ाम को लेके, आपने जितनी तैयारी की है आप आराम से यहाँ पे तैयारी करके जाइए। कोई एक एग्ज़ाम आपकी लाइफ यहाँ पे डिसाइड नहीं करता कि इसके आगे कुछ भी नहीं है। सबसे पहले तो आपको ये माइंडसेट लेके चलना है कि अगर ये एग्ज़ाम एक बार के लिए क्लियर नहीं हुआ तो आपके सामने 100 अपॉर्चुनिटी और आएंगी और आप यहाँ पे उस चीज़ के लिए सक्षम होने चाहिए।
अगर आप इस तरीके का एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखते हैं तो देखिए आप लोगों के साथ होगा क्या कि कई बार क्या होता है कि हम लोग मेहनत करते हैं और हमारे साथ हमारा लक होता है, तो जो चीज़ें आप लास्ट मोमेंट में पढ़ते हो उन्हीं में से चीज़ें आ जाती हैं। तो यहाँ पे अगर आप बहुत स्ट्रेस लोगे और स्ट्रेस ले लेके सोचते रहोगे, कभी ये सब्जेक्ट उठाया कभी वो सब्जेक्ट उठाया, ना ये अच्छे से पढ़ा ना वो अच्छे से पढ़ा, तो चीज़ें होंगी नहीं। आपको सबसे पहले तो ये नहीं करना, स्ट्रेस नहीं लेनी। और इसके अलावा जैसे कि मैंने कहा कि एडमिट कार्ड यहाँ पे रिलीज़ हो गए हैं, तो आप लोगों ने सबसे पहले तो अपना एडमिट कार्ड देख लिया होगा। आप लोग देखिए कि आपके पास कितने दिन बचे हैं। अगर आपका स्टार्टिंग के शिफ्ट में है तो आपके पास चार से पाँच दिन बचे हैं, तो उस तरीके से आप अपने डेज़ को शिफ्ट कर लीजिए। अगर आपका पेपर यहाँ पे 25 से 28 के बीच में है तो आपको जैसे कि पता है कि अभी आपके पास 8-9 दिन बचे हैं, तो आपको इस तरीके से अपने दिन को यहाँ पे पूरी तरीके से यहाँ पे डिवाइड करना है कि आप किस तरीके से करेंगे। आप यूनिट वाइज करेंगे या आप मिक्स कंटेंट करेंगे, थीम वाइज करेंगे या एनसीईआरटी के चैप्टर वाइज करेंगे, ये आपने डिसाइड करना है। क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं ये एक ऐसा एग्जाम नहीं है जिसको हम ये बोलें कि सेवन डेज़ का ये कुछ ट्रिक वाली वीडियोस देख लीजिए आपका पेपर क्लियर हो जाएगा। ये आपका ऐसा एग्जाम नहीं है, इसके लिए आपको इन डेप्थ पढ़ना पड़ेगा और यही सच्चाई है। साथ ही साथ आपको क्या करना है, आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे फॉलो करनी है, जैसे जो आपने कंटेंट पढ़ा है, जहाँ से भी आपके पास कंटेंट है, जैसे कि मैंने बोला रिसोर्सेज मैटर नहीं करते, सारे रिसोर्सेज अपने अपनी जगह में बहुत अच्छे हैं, आप उसे रिवाइज करते रहिए। रिवाइज करने के साथ साथ अब आपके पास अभी तक भी आपने कोई मॉक टेस्ट तैयार नहीं किया तो भी आप मॉक टेस्ट आप दीजिए। अब देखिए मॉक टेस्ट के स्कोर से भी कई कैंडिडेट कहेंगे कि हम तो लास्ट मोमेंट में अगर हमारा मॉक टेस्ट का स्कोर बहुत कम आया तो हम डीमोटिवेट हो जाएंगे। बट uh, मेरा मानना है कि फैक्ट ये है कि अगर आप किसी टॉपिक का फॉर एग्जांपल प्लांट के का आप यहाँ पे मॉक टेस्ट कर रहे हैं, जैसे कि EVS का एक थीम है, अब सब थीम है, तो अगर मैं आपसे कहूँ कि आपने अगर बहुत अच्छे से तैयार किया है ये टॉपिक एनसीईआरटी के कंटेंट वगैरह को लेके, तो अगर आप मॉक टेस्ट करते हैं तो 15 में से आपके 11-12 नंबर तो कहीं नहीं गए। और अगर आप इतना स्कोर कर रहे हैं, आप देखना कई बार हम कोई क्वेश्चन गलत पढ़ देते हैं तो इसकी वजह से भी ऊपर नीचे हो जाता है। तो आपको मॉक टेस्ट इसी वजह से देना है कि आपको ना एक स्क्रीन की हैबिट लगे कि स्क्रीन में हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तो हमसे मिस्टेक जो होती है आपको एग्जाम में वो चीज़ याद रहेगी कि मैंने यहाँ मिस्टेक की थी तो मुझे ये चीज़ अच्छे से पढ़ना है। तो अगर आप बहुत अच्छे से कंटेंट रिवाइज करते हैं तो मॉक टेस्ट में बहुत कम स्कोर आना तो ऐसा नहीं है कि 4-5 ही नंबर आएंगे, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा। यहाँ पे ऑन एन एवरेज आप 11-12 तो टच कर ही लोगे अगर आप उसे जल्दी जल्दी भी पढ़ रहे हो, और अगर आप अच्छे से करते हो तो आप 15 भी लाओगे। तो मॉक टेस्ट से ये होगा कि एक हैबिट आपकी डेवलप होगी। अगर आप 11-12 नंबर ला रहे हो तो उसके बाद आपको एनालिसिस करना है, एनालाइज करना है कि आपकी कहाँ मिस्टेक थी, उसको एक वाइट शीट में नोट करते जाना है और रात को सोने से पहले पूरे दिन भर में जो भी आपने पढ़ा है उसको फिर रिवाइज़ करना है, ताकि आप जितना रिवाइज़ करते रहेंगे उतना आपके दिमाग में वो चीज़ बैठती रहेगी। अब देखिए यहाँ पे kvs में नेगेटिव मार्किंग नहीं है और अगर आप कंटेंट पढ़ते हैं और दो ऑप्शन में कंफ्यूजन होती है तो आप एक तरीके से गेस कर सकते हैं, यहाँ पे आपको वो दिक्कत नहीं है, इसीलिए रिवाइज़ करिए ताकि कंटेंट अच्छे से अच्छा बूस्ट हो सके। इसके अलावा देखिए यहाँ पे अब आप जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस बार हमें उतना ज़्यादा टाइम नहीं मिला कि हम यहाँ पे सिलेबस को बहुत अच्छे से एक्सप्लोर कर पाते हैं। सब चीज़ें आपने अभी अभी पढ़ा है, चाहे पैडागॉजी की हम बात करें, चाहे ईवीएस की अगर हम थीम्स की बात करें। देखिए थीम्स में सिर्फ थर्ड टू फिफ्थ का तो पढ़ा नहीं है हम लोगों ने, यहाँ पे एटलीस्ट टेंथ क्लास तक, एट्थ क्लास तक का कंटेंट पढ़ा है, तो बहुत सारी चीज़ें आपने पढ़ी हैं यहाँ पे। अब इसमें क्या है कि इसमें पढ़ते पढ़ते भी कुछ चीज़ें आपकी अभी रह गई होंगी, आपको लग रहा होगा कि कुछ टॉपिक रह गए जो मैं कर सकता हूँ, कर सकती हूँ। तो आप ये जो फॉलो कर रहे हैं, इसके अलावा पूरे दिन भर में एक ऐसा टाइम बनाइए जब आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश होता है, उस समय आप एक से दो घंटा न्यू कंटेंट भी करिए करिए और न्यू कंटेंट को भी दिन में दो बार रिवाइज कर लीजिए ताकि वो भी आपका साथ साथ में होता रहे। और देखिए अपने आप पे बिलीव करना है और अपने आप को मोटिवेटेड रखना है। एग्ज़ाम के 24 आवर्स पहले कुछ भी नया नहीं पढ़ना, सिर्फ रिवीजन करना है। और एग्ज़ाम के एक रात पहले तो कुछ भी मत पढ़ो, जो पढ़ा है उतना छोड़ दो। और ऐसा मत करिए कि एग्जामिनेशन हॉल तक जाते जाते आप बस रिवाइज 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 कर रहे हैं। ऐसे से भी आपको पता है घबराहट की वजह से भी कई बार हमारे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं और आपने ये चीज़ महसूस भी की होगी कि किसी पर्टिकुलर एग्जाम में आप ज़्यादा घबरा गए होंगे जिसमें ऑप्शन कुछ और था, आपने कुछ और लगा दिया। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एग्जाम से एक रात पहले कुछ मत पढ़िए, कोई वीडियो मत देखिए, आप बस ये देखिए आपके पास एडमिट कार्ड है, आपके पास जो मटेरियल है वो ले जाने का लेके जा रहे हैं, साथ ही साथ एग्जामिनेशन सेंटर कितना दूर है, कैसे पहुँचना है, इन सब चीज़ों पर फोकस करिए। कहीं ऐसा ना हो कि आप इन सब घबराहट के चक्कर में एग्जामिनेशन हॉल में ही टाइम से ना पहुँचे। तो आपको यहाँ पर एक रात पहले तो ऐसा कुछ नहीं करना कि आप बिल्कुल नया लेके बैठ रहे हैं, आपने किसी से सुन लिया, किसी चैनल में ये देख लिया कि कल के पेपर में तो ये आएगा ही आएगा, कल के पेपर में ये आ रहा है। तो देखिए अभी किसी को कुछ नहीं पता, सब अपने अपने गेस कर रहे हैं। तो आपको इन चीज़ों को ध्यान में रख के आराम से तसल्ली से पेपर दे के आना है। और जब आप पेपर दे रहे होंगे तब देखिए, तब आपको ना ये सब चीज़ें फ़ायदा करेंगे जो चीज़ें अभी मैंने आपके साथ डिस्कस की है। बस आपको क्या करना है, रिवाइज, प्रैक्टिस, एनालिसिस और फिर रिवाइज। तो देखिए इस तरीके से आप चीज़ें करेंगे और न्यू कंटेंट आप कवर करते रहेंगे साथ के साथ, तो आपका यहाँ पे फ़ायदा होगा, चाहे आपकी स्टार्टिंग के शिफ्ट में पेपर है, चाहे आपका एंड के शिफ्ट में पेपर है। इसके अलावा देखिए मैंने पेडागॉजी की यूनिट वाइज आपको कंटेंट कराया, आप चाहें तो देख सकते हैं, अदरवाइज अगर आपने कर रखा है तो आप इधर उधर से कुछ मत देखिए, अभी आप अपना टाइम बचाने की कोशिश कीजिए। आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.